लैपटॉप डेस्कटॉप में एंड्रॉयड ऐप चलाने के लिए एक एमुलेटर की ज़रूरत होती है, तो यहाँ पर एमुलेटर आपको सर्च करना है। यहाँ पर मैं ldplayer सर्च करने वाला हूँ, LD player for Windows 11। यहाँ पर मैं सर्च कर दिया हूँ। किसी भी वर्जन को आप डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फर्स्ट वाले को चूज करता हूँ, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। इसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाता है। यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है, आपको लिंक मिल जाएगा डाउनलोड करने के लिए। यहाँ पर देखिए ऊपर में ही ldplayer डाउनलोड का एक बटन मिल गया है। डाउनलोड ldplayer के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ से इस ऐड को कट कर देना है। यहाँ पर देखिए सेटअप डाउनलोड हो गया है, इसको मैं इंस्टॉल करने वाला हूँ। इस सेटअप को इंस्टॉल करने के लिए एरो के आइकन पर क्लिक करना है, शो इन फोल्डर के बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने यहाँ पर सेटअप दिखाई देगा, इस पर डबल क्लिक करें या राइट क्लिक करके रन कर दीजिए। यहाँ से यस बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन दिखाई देता है। यहाँ से आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना है। इंस्टॉल बटन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं 624 एमबी का यह फाइल है जो कि आपके लैपटॉप में इंस्टॉल होने वाला है। इंस्टॉल होने में कुछ समय लग सकता है, हो सकता है 30 मिनट या ज़्यादा भी लग सकता है। आपके नेट के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना समय लगेगा। इसको इंस्टॉल होने देते हैं और हम वेट करते हैं जब तक यह इंस्टॉल नहीं हो जाता है। यहाँ पर देखिए स्टार्ट बटन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस इस तरह से दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल करने के बाद हम आसानी से प्ले स्टोर का ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। प्ले स्टोर से ऐप इंस्टॉल करने के लिए सिस्टम ऐप पर क्लिक करना है। यहाँ पर प्ले स्टोर के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से साइन इन बटन पर क्लिक कर देना है। ईमेल आईडी दर्ज करने के बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पासवर्ड दर्ज करना है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर आपको जीमेल आईडी से लॉगिन हो जाना है। जीमेल आईडी से लॉगिन होने के बाद में आसानी से आप किसी भी प्ले स्टोर के ऐप को इंस्टॉल और इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं लॉगिन हो गया हूँ प्ले स्टोर पर। सबसे पहले मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र इंस्टॉल करता हूँ। क्रोम ब्राउज़र इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर इंस्टॉल कर देता हूँ। यह देखिए प्ले स्टोर का ही ऐप है। यहाँ पर देखिए क्रोम ब्राउज़र डाउनलोड हो गया है, इस पर मैं ओपन करता हूँ। यह देखिए ओपन भी हो चुका। यहाँ पर देखिए क्रोम ब्राउज़र आ गया है। इस तरह से आसानी से प्ले स्टोर का ऐप आप चला सकते हैं। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में जो भी ऐप आप डाउनलोड करना चाहते हैं, बहुत सारे ऐप मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में बताया हूँ एमुलेटर की सहायता से किस तरह से डेस्कटॉप पर आप प्ले स्टोर का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो comment बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।